फ्रेंड, आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ हमारी मम्मी कभी कभी बनाती थी ये वाली सब्ज़ी। ये बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट सब्ज़ी बनके तैयार होगी। ये सब्ज़ी matar gobhi, बीन्स और पनीर से बनी हुई है। बहुत ही हेल्दी सब्ज़ी है और बहुत ही टेस्टी है। देखने में तो अच्छी है ही, खाने में तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो फ्रेंड, यहाँ पे हमने लिया है बीन्स, उसको कट कर लिया है। आलू लिए हैं, उसको भी कट कर लिया है और मटर को छील लेंगे और पनीर के पीसेस कर लेंगे। फिर हमने यहाँ पे प्याज लिया है, इसको भी छोटे छोटे पीस में स्लाइड कट कर लिया है। सारी सब्जियों को हम धो लेंगे और फिर हम चलते हैं गैस के पास। यहाँ पे हमने कुकर चढ़ा दिया है। फ्रेंड, ये सब्ज़ी है, वो हम कुकर में बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। हम यहाँ पे कुकर गैस पे चढ़ा दिया था, उसमें ऑयल डाल दिया, ऑयल गर्म हो गया है। अभी इसमें हमने पनीर ऐड कर दी है। फ्रेंड, हम यहाँ पे पनीर को हल्का सेलो फ्राई कर रहे हैं तो कुकर में ही बना रहे हैं। फ्रेंड, यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी में सुबह सुबह नाश्ते के टाइम पे बना रही हूँ, इसीलिए फटाफट से एक ही बर्तन में सारे काम निपटा दे रही हूँ। आप चाहे तो कढ़ाई या पैन में भी पनीर को फ्राई कर सकते हैं। हमने यहाँ पे बस फटाफट से उसी ऑयल में थोड़ा सा ज़्यादा डाल दिया था, उसी में हमने ये पनीर को फ्राई कर लिया है। अब हम सारी पनीर को बाहर निकाल लेंगे और फिर इसको इसी ऑयल में बच गया है, ज़्यादा है तो आप निकाल लें, नहीं तो इसी में जीरा डाल दें हाफ़ teaspoon, थोड़ा सा हींग डाल दें। यहाँ पर छः सात कलियाँ लहसुन की ऐड करनी है। एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। अब हमें प्याज को थोड़ी देर तक भूनना है, जब तक प्याज का कलर थोड़ा चेंज नहीं हो जाता। फ्रेंड, ये बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट सब्ज़ी बनके तैयार होगी। यहाँ पे हमने डाल दी दो से तीन हरी मिर्ची। आप जितना तीखा पसंद करते हैं उतना तीखा आप डाल सकते हैं। अब यहाँ पे डालेंगे हाफ teaspoon हल्दी पाउडर, हाफ teaspoon लाल मिर्ची पाउडर, हाफ teaspoon garam masala और हाफ teaspoon से थोड़ा कम भुना हुआ जीरा, नमक स्वाद अनुसार। सभी को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। मसालों को थोड़ी देर तक प्याज के साथ में पका लेंगे। इस तरीके से मसाले अगर पकाएँगे तो इनका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। अब हमने इसमें ऐड कर दिए टमाटर।
टमाटर को भी अच्छे से पका लेंगे। जब तक टमाटर का कच्चापन ख़त्म नहीं हो जाता, तब तक हमें यहाँ पे टमाटर पकाने हैं। फ्रेंड, टमाटर का कच्चापन ख़त्म होने से टेस्ट अच्छा आता है सब्ज़ी में, इसलिए टमाटर को अच्छे से पका लेना है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे टमाटर पके या नहीं पके? क्योंकि जो हमने ऑयल डाला था वो अच्छे से टमाटर प्याज के साइड में दिखने लगेगा। हमारे टमाटर का कच्चापन ख़त्म हो गया है, ये एक पहचान है। उसके बाद में हम यहाँ पे बाकी की सारी सब्ज़ियाँ ऐड करेंगे, जो हमने आलू, बीन्स, मटर तैयार करके रखी थी, वो सब्ज़ी ऐड कर देंगे। फ्रेंड, हमने इसमें यहाँ पे थोड़ी सी गोभी भी डाली है। फ्रेंड, ये बहुत ही टेस्टी और यूनिक सब्ज़ी बनने वाली है। अब हम इसमें सब्ज़ी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड, यहाँ पे हम साथ में ही पनीर को भी मिक्स करेंगे। पनीर भी अभी डाल देंगे सब्जियों के साथ में और मिक्स करेंगे। देखो फ्रेंड, कितना कलरफुल बना है, बहुत ही टेस्टी कलरफुल सब्ज़ी। हेल्थ के लिए भी अच्छी है क्योंकि इसमें सारे प्रोटीन वाली सब्ज़ियाँ पड़ी हुई हैं। तो नाश्ते में या लंच में फटाफट से इस तरीके से सब्ज़ी बनाएँ क्योंकि ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बहुत ही इजी बनाना। तो बची हुई सब्जियों से आप बना सकते हैं, अगर थोड़ी थोड़ी सारी सब्ज़ियाँ बच गई हैं तो उनको मिक्स करके आप एक बढ़िया सी हेल्दी और टेस्टी सब्ज़ी बना के तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड, अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। आप जितना गाढ़ा सब्ज़ी या पतला चाहिए उसके हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हैं। आपको चावल के साथ खाना है तो आप पानी थोड़ा ज़्यादा रखें, आपको चपाती या पूड़ी के साथ खाना है तो पानी थोड़ा कम रखें। यहाँ पे हमें चावल के साथ में ये सब्ज़ी खानी है, इसलिए हमने पानी थोड़ा सा ज़्यादा किया है, नहीं तो आप इसमें से थोड़ा पानी कम भी कर सकते हैं। अब हम कुकर बंद कर देंगे और यहाँ पे दो से तीन सीटी लगा देंगे। आप ये आइडिया रखें कि आलू कितनी देर में पकता है, बस उतना ही सीटी लगाना है। दो या तीन सीटी लगाएँगे, उसी में हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड, दो सीटी लगने के बाद हमने यहाँ पे चेक किया, हमारी सब्ज़ी एकदम बन के तैयार हो चुकी है। तीन सीटी लग गई थी और उसके बाद हमने कुकर को ठंडा होने दिया और ओपन कर लिया है। तो फ्रेंड, हमारी यहाँ पे पनीर, आलू, गोभी, मटर की एकदम मिक्स वेजिटेबल सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट एक बाउल में ट्रांसफ़र कर ली है हमने सब्ज़ी। फ्रेंड, आप पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, चपाती या राइस किसी के साथ भी ये सब्ज़ी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनी है। बस ऊपर से थोड़ा धनिया से गार्निश कर देंगे तो सब्ज़ी हमारी बनके एकदम तैयार हो चुकी है। पनीर की एकदम बहुत ही अलग तरीके की सब्ज़ी। आपने अगर ऐसी सब्ज़ी बनाई है तो हमें ज़रूर बताएँ, और नहीं बनाई है तो भी मुझे बताएँ। तो ये लीजिए फ्रेंड, आपकी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। तो ये हमारी तीन चार तरीके की सब्ज़ी, एक ही सब्ज़ी में सबका फ्लेवर अगर आपको चाहिए तो इस तरीके से बची हुई सब्जियों से भी आप सब्ज़ी बना सकते हो। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक सब्ज़ी है और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। हमारे बच्चों ने तो चटकारे ले लेके फटाफट से पूरी सब्ज़ी फिनिश कर दी। अगर इस तरीके से आप बनाएँगे, खाएँगे तो भी सब लोगों को पसंद आएगी और तारीफ़ करेंगे आपकी कि कैसे बनाई है। तो खाओ, पियो, एंजॉय करो, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दो और कमेंट भी करो फ्रेंड, और आप बताइए कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, नहीं लगी हो तो डिसलाइक भी कर देना, बता देना कि आपको कैसी लगी। Thank you, bye bye, take care.